चैनल को SBSCRIBE कर लें और SBSCRIBE करने के बाद बगल में जो घंटे का आइकन है प्लीज़ आप इसे ज़रूर दबाएं ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं NAMRATA bhadauria Indian YouTuber और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में जो आप ये वीडियो में चूरन देख रहे हैं, इस चूरन को जब आप खाएंगे तो आपके पेट का अफारा ख़त्म, जिसको अफारे की शिकायत होती है अफारा ख़त्म, आपके पेट की जो गैस की प्रॉब्लम है वो भी ख़त्म, यानी कि सही हो जाएगा। और आपके पेट में जो भारीपन लगता है वो भी समाप्त, अच्छा हो जाएगा। और आपके शरीर में कहीं भी मांसपेशियों में दर्द होगा वो भी जड़ से ख़त्म हो जाएगा इस घरेलू चूरन से। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ इस चूरन कैसे तैयार करना है। तो चलिए सबसे पहले हम ले लेंगे एक प्लेट, आप चाहें तो बाउल भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है एक छोटा कप सौंफ। ये देखिए इतना छोटा सा कप मैंने यहाँ पे लिया है। तो इसी की नाप से हम सारी चीज़ें ले लेंगे। तो यहाँ पे एक कप हो गया सौंफ और दूसरा हो गया इंग्रेडिएंट्स मेथी दाना। अब इसकी बराबर क्वांटिटी में हमें एक कप ही मेथी दाना लेना है और इस मेथी दाने को भी हम डाल देंगे इसमें। अब तीसरा इंग्रेडिएंट्स हमें डालना है। अब यहाँ पे हम सौंफ ले चुके हैं, मेथी दाना ले चुके हैं। अब तीसरा इंग्रेडिएंट्स हमें लेना है अजवाइन, और ये अजवाइन भी आपको मार्केट में आराम से मिल जाएगा, ऑनलाइन भी मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैंने आधा कप अजवाइन का मात्रा आप कम ही रखें, मैंने जित, मैं जितना बता रही हूँ आप उतना ही रखें। आधा कप अजवाइन ले लें, इसको भी हम डाल देंगे इसी में। अब इसमें हमें चौथा इंग्रेडिएंट्स डालना है जीरा सीड्स। जीरा भी आपके घर में ही है, जीरा आपको घर में ही मिल जाएगा और मतलब कहने का मतलब है ऑनलाइन भी मिल जाएगा, पंसारी दुकान पे भी मिल जाएगा। तो यहाँ पे जीरा डाल लीजिए। यहाँ पे जीरा मैंने एक कप से थोड़ा सा कम लिया है, तो जीरा भी डाल दिया है। अब इसको हम अच्छे से करेंगे मिक्स। तो दोस्तों आपको याद दिला दूं कि अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। और मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को SBSCRIBE कर लें और SBSCRIBE करने के बाद उसके बगल में जो बेल का आइकन मिलेगा प्लीज़ आप उसे ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको मेरी जो घरेलू नुस्खे हैं उसकी वीडियो का अपडेट मिले सबसे पहले। तो चलिए यहाँ पे देखिए ये, ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसका हम बना लेंगे पाउडर मिक्सी से। तो चलिए मैं पाउडर बना करके आती हूँ। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पे मैंने इन सारी सामग्री को मिक्स करके पाउडर बना लिया है। अब इसमें हमें डालना है एक चीज़ और। दोस्तों जब इस नुस्खे को आप यूज करेंगे तो आप खुद चाहेंगे कि बार-बार कि हम इसी को पाउडर को बना के रख लें तो हमें आराम मिलेगा खाने। अब जब आप यूज करेंगे तभी आपको पता चलेगा इसके बारे में। तो चलिए अब इसमें मैं, मैं डालूंगी चार चम्मच ब्लैक सॉल्ट यानी कि काला नमक।
तो यहाँ पे मैं चार छोटे चम्मच काला नमक डालूँगी और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो दोस्तों इसको आप वीडियो पूरा देखिएगा, इसको कैसे खाना है, कैसे सेवन करना है, किस टाइम लेना है, मैं पूरा कुछ वीडियो में बताऊंगी, तभी आपको इसका पूरा फ़ायदा होगा। अब आप सोच, आप खुद ही सोचिए, जो मैं वीडियो में आपको चूरन दिखा रही हूँ बना करके ज़्यादा क्वांटिटी में, इसको मैं खुद खाऊंगी, आप ये समझो, क्योंकि इस चूरन को मैं कई बार बना के खा चुकी हूँ, मुझे बहुत फ़ायदा हुआ है इससे। तो इस टाइप से इसमें नमक मिला करके आप इसको किसी एयर टाइट डब्बे में बंद करके रख लीजिए। एयर टाइट डब्बे मतलब भर करके इस चूरन को रख लीजिए। जब आपका ख़त्म हो जाए तो फिर दोबारा आप बना लें। इसमें कोई भी चीज़ आपको मतलब कोई नुकसान नहीं करेगा, क्योंकि इसमें सारी चीज़ें घरेलू सामग्री है और इससे आपको कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। आप बिल्कुल परेशान ना हो, इसको बिल्कुल बेधड़क होके आप इसको लीजिए, आप इसका सेवन कीजिए। चलिए इस तरीके से आप एक डिब्बी में, एयर टाइट डब्बी में भर करके और आप इसको रख लीजिए इस टाइप से। दोस्तों कभी-कभी ऐसा होता है कि हम लोग कहीं कूलर में लेट जाते हैं या एसी में लेट जाते हैं, इस वजह से दर्द होने लगता है, या कुछ ठंडा ठंडा ज़्यादा खा लिया, आइसक्रीम वगैरह, या ठंडा पानी पी लिया, तो उससे मांसपेशियों में जो दर्द होता है तो उस उसमें भी ये जो चूरन है इतना फ़ायदा है, इतना कारगर करेगा, इतना फ़ायदा करेगा आपको। आप इस टाइप से डिब्बी को खोल करके और आप एक चम्मच चूरन रोज़ सुबह खाली पेट, रोज़ सुबह खाली पेट इस चूर्ण को आप सुबह सुबह सेवन करें। अब आपको इस चूर्ण का सेवन किसके साथ में करना है? पानी के साथ में। आप नॉर्मल पानी, आपको ठंडा पानी बिल्कुल नहीं लेना है, नॉर्मल पानी के साथ में आप इसका सेवन करिए चूरन का खाली पेट, और इसके आधे घंटे तक कुछ ना खाएं। जब आप चूरन ये खाएं तो आधे घंटे तक कुछ ना खाएं, पानी के साथ इस चूरन को निगल जाइए और आपको, आप देखना, आप मात्र दो दिन ही इसका सेवन करेंगे, उससे आपके पेट का गैस नहीं बनेगा, पेट का गैस बिल्कुल रहेगा ही नहीं। आप कितना भी खाना कर खा लें, आपको ऐसा लगेगा जैसे आपके पेट में कुछ है ही नहीं, मतलब इतना अच्छा हो जाएगा। प्लीज़ आप मेरे कहने पर एक बार इस चूर्ण को घर में बनाइएगा और इसका सेवन करके देखिएगा, तब आपको इसके बेनिफिट समझ में आएंगे। अब दोस्तों मैंने ये चूर्ण जो जितना बनाया ये मैं खुद खाऊंगी। अब दोस्तों इस चूर्ण का जैसे गर्मियों का मौसम चल रहा है तो आप इस गर्मियों के मौसम में एक टाइम सुबह सुबह खाएं खाली पेट, और जब सर्दियों का मौसम आ जाए तो शाम के टाइम एक चम्मच ले लें, सर्दियों में भी नुकसान नहीं करेगा। तो फिर आप देखना आपको कितना फ़ायदा। आप गर्मियों में जब एक चम्मच सुबह लेंगे तो आपके बॉडी का जो दर्द वगैरह है वो सारे दर्द ख़त्म हो जाएंगे। इससे जो घुटने का दर्द होता है वो भी ख़त्म हो जाता है। आप देखना, इसको जरूर ट्राई करना। तो चलिए दोस्तों, अगर आज की वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और मैं मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।